नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त संचित, स्वागत करता हूं Unacademy platform पे और आज podcast के अंदर सेकंड सेशन लेके आपके सामने हाजिर हैं। गेस्ट आप सबके फेवरेट, इन मुझे कोई you know कोई बताने की जरूरत नहीं है, तारुफ कराने की जरूरत नहीं है, Vishvadeep Sir हमारे साथ हैं। बहुत प्यार आप लोगों ने दिया था फर्स्ट podcast को और उसी लिए मैंने और सर ने डिस्कस किया कि चलो आ, कुछ और सेशंस भी ट्राई करते हैं और हर एक सेशन के साथ आपका एंगेजमेंट, आपका फीडबैक बहुत इंपॉर्टेंट है, because जब आप कमेंट करते हैं, हमें बताते हैं कि किस तरह का कंटेंट चाहिए, तो you know हमें अंडरस्टैंडिंग मिलती है आगे क्या कंटेंट लेके आए। आज का टॉपिक जैसे आपने थंबनेल और टाइटल में देखा होगा, थोड़ा जेनरिक रखने की कोशिश की है कंप्यूटर साइंस के अंदर career. So basically four reasons to have a career in computer science. मैं थोड़ा सा एक बैकग्राउंड दे देता हूँ सर। आइडिया ये है कि आज से कुछ समय पहले तक ना एक समय होता था कि लाइक आजकल ईसी अच्छी चल रही है, मैकेनिकल अच्छी चल रही है, फैशन होता था, fashion is the correct word, एक फैशन होता था कि कौन सी ब्रांच लेनी चाहिए। बट आजकल हम देखते हैं तो मोरलेस सीएसआईटी का काफी ज्यादा इंटेक भी हो गया कॉलेजेस के अंदर। अगर पहले लाइक सबका काइंड बराबर बराबर होता था, अभी ये कि सीएसआईटी में टोटल जितने बच्चे बाकी सब ब्रांचेस में मिला के भी उतने नहीं हो पा रहे। तो क्या चेंजेस हैं, क्या सीएसआईटी अब सच में एवरग्रीन हो गई है, बाकी ब्रांचेस का कोई इसको बचा नहीं है, इसके बारे में एक जनरल डिस्कशन करते हैं। तो सर आपसे चाहूंगा आप थोड़ा सा बताइए कि क्या कोई एक ऐसा मेन रीजन है जो सीएसआईटी अभी इतना बूम कर रहा है।
सबसे बड़ा रीजन जो सर है वो है मार्केट, जॉब मार्केट।
हम्म।
स्टूडेंट को इंजीनियरिंग करना क्यों पसंद आता था पहले भी?
हम्म।
क्योंकि उसे पता था कि इंजीनियरिंग करने के बाद उसे जॉब लगना आसान हो जाएगा, एक प्रोफेशनल कोर्स है, राइट।
करेक्ट।
बट जब आप नंबर ऑफ जॉब्स या क्वालिटी ऑफ जॉब्स या काइंड ऑफ जॉब्स देखें अदर ब्रांचेस में, तो आप देखेंगे मैकेनिकल, सिविल, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स या दूसरी भी जितनी भी कोर ब्रांचेस हैं जो नॉन सीएसआईटी की हैं, उनमें या तो डायरेक्ट प्लेसमेंट बहुत रेयरली आता है कॉलेज में, या फिर अगर आता है तो बहुत नॉमिनल से नंबर ऑफ स्टूडेंट्स प्लेस होते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म। हम्म।
और दूसरी बात यह है कि अगर आप मनी वाइज भी देखें तो अमाउंट जो स्टूडेंट्स को मिलता है दूसरी ब्रांच में वो कम है। तो ऑफ कोर्स वो चाहते हैं कि हम ऐसा एक प्रोफेशनल कोर्स करें जो उतनी ही मेहनत में हमें ज्यादा अच्छा एम्प्लॉयमेंट, ज्यादा अच्छा वर्क और ज्यादा पॉसिबिलिटी के साथ में जॉब लेके आए, ज्यादा मनी के साथ में जॉब लेके आए।
हम्म।
और ये एक बहुत बड़ा रीजन है IT या सीएसआईटी का बूम का कि स्टूडेंट्स जो हैं अभी कंप्यूटर साइंस को ज्यादा प्रिफर कर रहे हैं। जैसा कि आपने कहा इंटेक बढ़ गया है ऑफ कोर्स कॉलेजेस का, और।
आपने ये भी कहा कि नंबर ऑफ स्टूडेंट्स जो चाहते हैं कि वो कंप्यूटर साइंस आईटी में ही बीटेक करें, उसका सबसे बड़ा जो प्राइमरी रीजन है वो ये है। इसको और थोड़ा डिटेल में भी ऑफ कोर्स डिस्कस कर लेंगे कि किस तरीके से ये scenarios over the year years change हुए हैं। बट एक पॉइंट और यहाँ पे मैं ऐड करूंगा कि अगर आप जॉब्स की बात करें तो मैकेनिकल, सिविल, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स या जितनी कोर ब्रांचेस हैं, कोर ब्रांच के स्टूडेंट्स को कहीं ना कहीं gate या ईएसई या फिर किसी स्टेट कमीशन की या कोई दूसरी एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर करना पड़ता है, तब जाके स्टूडेंट्स को कहीं ना कहीं वो जॉब मिलती है जो वो चाहते हैं।
हम्म।
यहाँ पे आप कॉलेज के कैंपस के थ्रू या फिर थोड़ी सी कोडिंग प्रैक्टिस के थ्रू या अपने कोर कोर्सेज के थ्रू आप अच्छा जॉब डायरेक्टली पा सकते हैं कंप्यूटर साइंस में, जो एक बहुत बड़ा रीजन है स्टूडेंट्स के शिफ्ट का।
हम्म।
इनफैक्ट अभी बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिनको नॉर्मल या अच्छे कॉलेज में दूसरी ब्रांचेस मिली थी और वो भी अब शिफ्ट कर रहे हैं कंप्यूटर साइंस में अपना career from other branches.
हम्म। ये दो तीन पॉइंट बहुत अच्छे आपने मेंशन किए और इकोनॉमिक्स का बहुत सिंपल सा आइडिया है, जैसे आपने बोला डिमांड एंड सप्लाई, तो जाहिर सी बात है कि जिस डिपार्टमेंट के अंदर डिमांड ज्यादा होगी वहां पे सप्लाई ऑटोमेटिकली ज्यादा होने वाली है। तो ये आप समझेंगे कि विद टाइम, अभी भी मैं मानता हूँ सीएसआईटी तो अपने इंसेप्शन पे ही है, है ना, किसी समय स्टोन एज थी, फिर इंफॉर्मेशन इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन हुआ, तो नाइनटीन सिक्सटीज सेवेंटीज वो टाइम था जब बड़ी-बड़ी फैक्ट्रीज लगती थी, उसका डिमांड अच्छा था। मैकेनिकल सिविल इंजीनियरिंग आपने की, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की, उसका एडवांटेज था। अब जाके आप देखेंगे, मतलब sir correct me if I am wrong, मैं अगर आपसे बात करूं लगभग 20 साल पुरानी, है ना, ये मैं बात कर रहा हूँ 2000, 2005, 6 की, जब हम सिक्स सेवेंथ क्लास में टेंथ क्लास में हुआ करते थे और यू नो बड़े कजन भैया कहीं जॉब लग रही होती थी, विप्रो, इंफोसिस, आजकल वो नहीं रहा, आई थिंक सत्यम, अभी वो महिंद्रा सत्यम हो गया है, ये तीन चार कंपनी हुआ करती थी।
जी। सत्यम। बिल्कुल।
उसके अलावा मतलब इसमें आपका जॉब लगा तो लगा, वरना नहीं। बाकी ब्रांचेस का मैं नहीं बोलता हूँ बहुत यू नो बहुत फिक्स तरीके से, बट कुछ कुछ आज भी वही सिचुएशन है। For example if you are a mechanical engineer, या तो आप तोड़ू फोड़ू हैं, आपका बीटेक में रहते रहते आपका PSUs में सेलेक्ट हो गया, आपने अंडर थाउजेंड रैंक क्रैक कर ली, आपका gate के थ्रू एमटेक को मिल गया या आईईएस हो गया, समथिंग लाइक दिस। बट अगर ये नहीं हुआ तो ऐसा नहीं है कि हर साल अशोक लीलैंड फिफ्टी थाउजेंड मैकेनिकल वालों को सेलेक्ट कर रही है या टाटा मोटर्स में थर्टी थाउजेंड जा रहे हैं। तो एक लेवल ऑफ अनसर्टेनिटी है, मार्केट स्टैंडर्डाइज नहीं है। ऑन द कॉन्ट्ररी सीएसआईटी में जब हम देखते हैं तो ओवरऑल अगर मैं कुछ रफ नंबर भी बात करूं तो दो ढाई लाख बच्चों की हर साल जॉब लग रही होती है। मैं नहीं कह रहा everybody is going to Amazon और माइक्रोसॉफ्ट, बट एटलीस्ट बच्चे लॉन्ग टर्म में करियर वही चूज करते हैं जहां पे सर्टेनिटी, वरना तो हर कोई क्रिकेट खेलना शुरू करेगा। बट वहां पता है यार कुछ भी नहीं मिला ना, मैं बेसिक भी हूं तो भी मैं 3.2, 4.8 ऐसा तो कुछ ले ही जाऊंगा। तो दो पॉइंट है, एक तो बड़े-बड़े रिक्रूटर्स बहुत ज्यादा आ चुके हैं, और क्योंकि इंडिया आज के टाइम पे, एक टाइम पे जो हम कॉल सेंटर की सर्विसेज बीपीओ कर रहे होते थे, आज हम अच्छी सर्विस आउटसोर्सिंग कर रहे होते तो वहां बड़े वॉल्यूम से। दूसरा स्टार्टअप्स, तो स्टार्टअप्स भी एक बहुत बड़ा वॉल्यूम सर मेरे ख्याल से आज बच्चों को अपॉर्चुनिटी देते हैं।
बिल्कुल।
और you know मतलब हम अपनी लाइफ में हम फोन उठा के देख लें, चाहे वो Unacademy है, वो स्विगी है, या जितनी भी एप्स हैं, फ्लिपकार्ट है, हर कोई अच्छी अच्छी जॉब दे रहा होता है, पेटीएम है, तो वो भी ऑप्शंस बने हैं, मास रिक्रूटर्स बड़े हैं। तो डिमांड सप्लाई ये एक बड़ा कारण है कि you can choose your career. अगर आप ट्वेल्थ में और ये podcast देख रहे हैं तो you can choose your career to be in computer science because it is one of the safest career. मेरे को लगता है, मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि बहुत ज्यादा बहुत कम का कुछ आइडिया नहीं होता, बहुत सेफ Career है अगर आपको जॉब चाहिए तो। और ऐसे तो दस में दस में नहीं, हजार में कोई एक दो होता है जो नॉलेज के लिए आता है, वरना फैक्ट ये कि यार ultimately you need a safe career, इसलिए सबको चाहिए कि मैं इंजीनियरिंग कर लेता हूँ। So that is point number one जो आपने बोला।
बिल्कुल।
देन अगेन अगर मैं सर बात करूं पैकेज की भी, तो भी हमें मानना पड़ेगा, uh, मैं बोलता हूँ इन जनरल आपसे बोल रहा हूँ, and I think out of thousand time nine hundred ninety times ये बात अप्लाई होगी, किसी भी कॉलेज में किसी भी साल का जो मैक्सिमम प्लेसमेंट हुआ होगा वो CSIT में हुआ होगा।
बिल्कुल।
अगर किसी और ब्रांच का बच्चा भी है तो भी पैकेज CSIT कंपनी नहीं दिया होगा।
एग्जैक्टली।
तो, तो जिस स्पीड से आप ग्रो कर सकते हैं, for example suppose you are a civil engineer, आप में से जो लोग सिविल से होंगे इस बात को फॉलो कर पा रहे होंगे, भले आप आईआईटी दिल्ली से पास आउट है, please cross check me if I am wrong, अगर आप सिविल के अंदर प्लेस होते हैं स्टार्टिंग में nobody is going to give you 10, 15, 20 lakh से ज्यादा का पैकेज, बिकॉज ये सारी इंडस्ट्री एक लेवल का एक्सपीरियंस मांगती है। अब भले आपने आईआईटी दिल्ली से पास आउट किया, you are a civil engineer, nobody is going to give you a thousand crore bridge कि चल तू बना ले। इसमें एक्सपीरियंस लगता है, आपको 5, 10, 20 साल लगेगा हायरार्की में ग्रो करने में कि आप कोई बड़ा बिल्डिंग, कोई बड़ा प्रोजेक्ट खुद से हैंडल कर पाओ। बट CSIT में आई थिंक जिस स्पीड से हम ग्रो कर पा रहे होते हैं वो भी फिनोमिनल है।
बिल्कुल।
लाइक like, अगर कोई एग्रेसिवली ट्राई करे तो नो मैटर आप किस कॉलेज से पास होते हैं, 5 साल मेरे को लगता है कि 5 साल के अंदर you can be in Facebook और अमेज़न और माइक्रोसॉफ्ट, जो भी आपका ड्रीम कंपनी आप पहुंच सकते हैं। तो ये एक इंपॉर्टेंट अच्छा सर पॉइंट आपने बोला, और ऑप्शंस बहुत सारे हैं, there is a versatility. Sir अगला क्वेश्चन यहाँ पे आपसे पूछना चाहता हूँ कि ये बात तो समझ आ रही है कि एक तो जॉब सिक्योरिटी रिलेटिवली बहुत अच्छी है और पैकेजेस हाई मिल रहे होते हैं, जो बाकी ब्रांच के बच्चे हैं हम देखते हैं कि सपोज मैं अगर फॉर एग्जांपल आप और मैं CSIT से इंजीनियर है, हमें मैकेनिकल या सिविल का इतना अच्छा जॉब नहीं मिलेगा, ऑब्वियसली कोई नहीं देगा, लेकिन CSIT में ये क्या एक्सेप्शन है कि यहाँ पे हम हर किसी को वेलकम कर रहे होते हैं।
जी।
तो whether you are from mechanical, electronics, बच्चा आना चाह रहा है वो तो समझ आता है, कंपनी क्यों ले रही है सर?
एक्चुअली यहाँ जो आपने सबसे पहले बात कही थी डिमांड एंड सप्लाई की, दैट इज ट्रू।
हम्म
हैं कंप्यूटर साइंस इंजीनियर्स बहुत सारे, फिर भी अभी भी स्किलफुल इंजीनियर्स की कहीं ना कहीं बहुत ज्यादा कमी है इस इंडस्ट्री में। और आपने पिछले दो से तीन सालों में कोरोना टाइम में या ऐसे भी देखा है कि डिजिटल जो रिवोल्यूशन आया है, अब एक इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन था कुछ सालों पहले तक, बट अब डिजिटल रिवोल्यूशन है जब हमारी हर चीज की डिपेंडेंसी है वो डिजिटल चीजों पे हो गई है।
Correct. हम्म। हम्म।
तो कहीं ना कहीं सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट इतना ज्यादा रैपिडली हो रहा है और इतना ज्यादा हो रहा है कि उसकी वजह से यहाँ पे डिमांड हमेशा हाई रही है और होती भी रहेगी।
करेक्ट।
अब आज देखेंगे आप कि नेक्स्ट जो फेज हम पाना चाहते हैं वो है ऑटोमेशन का।
हम्म।
हम हर चीज ऑटोमेट करना चाहते हैं, होम ऑटोमेशन लाना चाहते हैं, हम हमारे इलेक्ट्रिक अप्लायंसेस से लेके लाइट से लेके पंखों तक ऑटोमेट करना चाहते हैं, हर जगह पर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस लगाना चाहते हैं, मशीन लर्निंग लगाना चाहते हैं। और कहां से कहां से वो वो ऐसे स्किलफुल वर्कर मिलेंगे जो इन चीजों पे काम कर सके। तो कंपनी एक हद तक सोचती है कि बेसिक बैकग्राउंड अगर किसी का कंप्यूटर साइंस है तो ठीक है, उसे लेते हैं, बट फिर भी वो अक्रॉस द डोमेन जाके भी ट्राई करती है कि कोई ऐसा टैलेंटेड अगर पर्सन है, स्टूडेंट है जो शायद कंप्यूटर साइंस बैकग्राउंड से नहीं है, बट फिर भी इतना टैलेंटेड है कि अगर हम उसे ट्रेनिंग देंगे तो वो ट्रेन होके और सही तरीके से हमारे साथ काम कर पाएगा, तो डेफिनेटली उसके लिए बहुत बड़े चांसेस हैं।
हम्म। हम्म।
मैं आज अगर अपनी आ, अपने दोस्तों के बारे में बात करूं तो मेरे काफी सारे फ्रेंड्स हैं जो मैकेनिकल, सिविल, इलेक्ट्रिकल से बीटेक करके और फिर शिफ्ट हुए हैं आईटी इंडस्ट्री में।
हम्म।
और आईटी इंडस्ट्री में वो जो काम करते हैं कहीं ना कहीं अपने बेसिक नॉलेज को यूज कर रहे होते हैं, लाइक मर्सिडीज बेंज हुआ या फिर आप देखेंगे बीएमडब्ल्यू हुआ, वॉल्वो हुआ, ये सारी रिसर्च करती हैं कंपनीज और एआई पे काम करती हैं ताकि इनकी कार्स जो हैं उनमें सॉफ्टवेयर्स अच्छे चल पाए।
हम्म।
और वो सारे सॉफ्टवेयर्स के लिए मैकेनिकल बैकग्राउंड ऑफ कोर्स चाहिए, सेंसर्स का नॉलेज होना चाहिए और कंप्यूटर साइंस का तो नॉलेज डेफिनेटली चाहिए। तो स्टूडेंट्स जो है उनके पास इमेंस अपॉर्चुनिटी है कि इनफैक्ट अगर वो अपने कोर डोमेन को नहीं भी छोड़ना चाहता है तो कहीं ना कहीं उससे रिलेटेड या कोर डोमेन को छोड़ के भी जाना चाहेगा तो दूसरी चीजों से रिलेटेड काफी सारी जॉब्स अवेलेबल है। एक और पॉइंट यहाँ पे ऐड करूंगा और वो है एनालिटिक्स का। काफी सारी जो करंट जॉब्स हैं उसमें आपका एनालिसिस चाहिए, that's it, that is the main logical work.
हम्म।
और कोई भी मैथमेटिक्स स्टूडेंट जो होता है, चाहे किसी भी इंजीनियरिंग ब्रांच का है, वो एनालिसिस में अच्छा हो ही जाता है। तो अगर मैथमेटिक्स बेस्ड जॉब है और उसके फ्रंट एंड में आपको थोड़ा सा कोडिंग करना है, थोड़ा सा सॉफ्टवेयर का वर्क करना है, तो students are not hesitant now कि हम थोड़ी सी कोडिंग सीखेंगे, बैकग्राउंड में मुझे एनालिसिस करनी है जो कि मैथमेटिक्स, स्टैटिस्टिक्स, प्रोबेबिलिटी से बेस्ड है, और मैं थोड़ी सी कोडिंग से ही अपना करियर को आगे ले जा सकता हूँ।
हम्म।
One of the biggest example I have in my life is one of my friend जिसने सिविल से बीटेक प्लस एमटेक का एक डुअल डिग्री किया आईआईटी बॉम्बे से, और उसके बाद में अभी वो जो है वो मॉर्गन स्टैनली में एज एन एनालिस्ट उसने जॉब स्टार्ट किया था and then from analyst to AVP तक जर्नी उसने पिछले कुछ सालों में तय किया।
हम्म।
पर उसका कहना यही है कि अल्टीमेटली आपको ये जानना चाहिए कि आप अल्टीमेटली क्या चाहते हैं अपनी लाइफ से। अगर वो आपको कंफर्म हो जाएगा कि मुझे अच्छी अपॉर्चुनिटीज चाहिए, ज्यादा अपॉर्चुनिटीज चाहिए, नंबर ऑफ अपॉर्चुनिटीज ज्यादा चाहिए, जॉब स्विच करने पे मुझे बहुत अच्छा पैकेज मिल जाए, ऐसी अपॉर्चुनिटीज चाहिए, तो अभी कंप्यूटर साइंस एक ऐसी फील्ड है जहां पे ये सब अवेलेबल है। एक और पॉइंट यहाँ ऐड करूंगा जो जो कि वापस एक मेरे ही मित्र से आया है कि वो पीएसयू में जॉब करते हैं और वो उनका कहना यह है कि पीएसयू में जॉब स्विच का नहीं है, मैं अभी भी अपने फादर वाली लाइफ जी रहा हूं जहां पे वो एक जॉब में लगते हैं और लाइफ टाइम वहीं जॉब करते हुए और रिटायर हो जाते हैं।
हम्म। करेक्ट।
करंट सिनारियो थोड़ा सा रिस्क टेकिंग है, लोग चाहते हैं कि हम जल्दी रैपिड ग्रो करें और ज्यादा पैसा कमाएं, क्योंकि द वे यू नो हमारी जो लाइफस्टाइल चेंज हो रही है, लाइफस्टाइल की डिमांड चेंज हो रही है, तो हम ज्यादा पैसा कमाएं। और फिर वहां कहीं ना कहीं PSUs या दूसरी कंपनीज जो हैं, जो कोर कॉलेज की कंपनीज हैं या कोर ब्रांचेस की कंपनीज हैं, उनमें अगर ज्यादा ऑप्शंस होते नहीं है तो वो ज्यादा हाइक नहीं देती हैं किसी को। आप एल छोड़ के और किसी दूसरी भी जॉब में जाएंगे और अगर आप जॉब स्विच करेंगे आपको फाइव टेन परसेंट का इंक्रीमेंट मिलेगा।
हम्म।
आप IT job में जाएंगे तो आपको हंड्रेड टू हंड्रेड परसेंट तक का भी इंक्रीमेंट देखने को मिल सकता है, क्योंकि यहाँ पे आपके जैसे ब्रेन की जरूरत है, बस आपको थोड़ी सी ट्रेनिंग की जरूरत होगी, थोड़ी सी स्किल की जरूरत होगी, and you are good to go.
हम्म। Correct. बहुत सारे पॉइंट आपने ऐड किए, बट मैंने कुछ पॉइंट इन बिटवीन लिख लिए हैं, बड़े बड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट। एक दो पॉइंट मैं दोबारा याद दिलाना चाहता हूँ, बहुत अच्छा ये पॉइंट है, स्विचिंग ऑप्शंस।
जी।
आप किसी भी कोर ब्रांच में जाके जॉब करते हैं, जैसा सर ने बताया ना, अगर आप गवर्नमेंट जॉब में जाते हैं तो फिर तो भूल जाओ। क्या जरूरी है कि आपकी आपके मैनेजर से, आपके बॉस से बन जाए? क्या जरूरी है कि जो लोकेशन आपको चाहिए वही लोकेशन आपको मिले, जिस तरह के प्रोजेक्ट में, जैसे फॉर एग्जाम्पल बहुत सारे बच्चे सी एस I T से मैं बात करता हूँ, बड़े इंटरेस्टेड होते हैं इसरो में, डीआरडीओ में जाके जॉब करना है, और उसमें काफी हद तक एक पैट्रियोटिज्म भी है कि नहीं सर मेरे पास नॉलेज होगी, मेरे पास टैलेंट होगा तो मैं उधर काम करना चाहता हूँ या चाहती हूँ। बट प्रॉब्लम ये है, आपको ये लग रहा है कि शायद जैसे ही आप इसरो ज्वाइन करेंगे अगले दिन अगली फाइव का सॉफ्टवेयर आप बना रहे होंगे, but things doesn't work like this. तो जो स्टार्टअप्स होती हैं, जो IT companies होती है, बड़ी स्पीड से चल रही होती है। PSUs कंपनी का अपना वर्क कल्चर होता है। तो मैं बहुत सारे बच्चों को जानता हूँ जिनकी ऑल इंडिया रैंक अंडर हंड्रेड थी, ओएनजीसी में, सेल में, गेल में चले गए, फ्रस्ट्रेटेड है।
वो हेड ऑफिस में बैठे हुए हैं, उन्होंने भी अपने ज्यादातर टास्क थर्ड पार्टीज को दिए हुए हैं, बस वहां पीछे बैठ के एक मैनेजमेंट का काम करना होता है, ये कोड फटा उसको दिया, उसने रिजॉल्व कर दिया, बस वो मैनेजमेंट कर रहे होते हैं। तो उस लेवल का कोर काम आपको नहीं मिल पाएगा, और नहीं मिल पाया तो आपके पास ऑप्शन नहीं है। अब आप सोने के पिंजरे में बंद चिड़िया की तरह वहीं फड़फड़ाते रहेंगे। सीएसआईटी में आज ऑप्शंस इतने ज्यादा हो गए हैं ना कि कल को मेरे को कंपनी तो छोड़िए, मेरे को प्रोजेक्ट नहीं समझ आया तो एक कंपनी के अंदर दस ऑप्शन होते हैं, यार तू इधर नहीं उस प्रोजेक्ट में चला जा, company will not let you go, वो प्रोजेक्ट चेंज कर देंगे, वो आपकी लोकेशन चेंज कर देंगे, वो देखेंगे आपको कैसे मैनेज कर सकते हैं। तो आ, मतलब एक बहुत बड़ा पॉइंट है why you should choose this career, क्योंकि यहाँ पे इमेंस अपॉर्चुनिटी है। दूसरा, ज्यादातर केस में भी एक एडवांटेज भी और डिसएडवांटेज भी है, क्योंकि सर बाकी कोर ब्रांचेस में ये है ना कि मैं एक एक आइडिया पे मैंने काम करना स्टार्ट किया और धीरे धीरे लोगों को उसी का एक्सपीरियंस होता जाता है। जैसे मेरे एक रिलेटिव है, he is an electrical engineer and he has expertise in transformers. Transformers की कॉइल कैसे डिजाइन होती है, कैसे बनता है, क्या इंप्लीमेंटेशन है। अब he has experience of thirty thirty five plus year, but the point is अब एक लेवल के बाद वो जाके इंजन पे काम नहीं कर सकते या वो जाके पावर डिस्ट्रीब्यूशन पे काम नहीं कर सकते, उनका एक्सपर्टीज सिर्फ ट्रांसफॉर्मर है। अच्छी बात या बुरी बात यह है कि ये जो ब्रांचेस होती हैं जिनमें टेक्नोलॉजी आइडियाज बहुत जल्दी से चेंज नहीं होते। आज से थर्टी साल पहले हम ट्रांसफॉर्मर जैसे बना रहे थे, कुछ हद तक आज भी वैसे ही बना रहे हैं और हो सकता है दस बीस साल के बाद भी ऐसे बना रहे हो। सीएसआईटी में ऐसा नहीं है। तो सीएसआईटी में क्योंकि टेक्नोलॉजी बहुत स्पीड से चेंज हो रही होती है, so it gives an opportunity कि भले मैं और सर दस साल से पढ़ रहे हैं, बट अगर कोई नया आइडिया आया तो we are on the same starting path जहां पे कोई सिविल या मैकेनिकल वाला भी खड़ा हुआ है, आपको भी सीखना है, हमें भी सीखना है। और शायद ये एक बड़ा रीजन भी है कि companies you know they they are not hesitating to choose good mind. जैसा सर ने बोला कि if somebody is pass out from IIT और एनआईटी और एनी गुड कॉलेज, या किसी आप सी क्लास कॉलेज से भी पास आउट हैं बट आपके पास एक अच्छा दिमाग है, तो सीएसआईटी में वी विल ट्रेन यू जो भी काम करना, और हमें खुद नहीं पता, हो सकता है पांच साल के बाद कंपनी कुछ और काम कर रही हो, तो that is not a problem.
बिल्कुल।
ये बहुत अच्छी बात है स्विचिंग ऑप्शन। एक और पॉइंट सर बीच में थोड़ा सा आपने बोला था, एंड इट इज, मैं बोलता हूँ वे ऑफ लाइफ। आज के टाइम पे आप कोई भी प्रोफेशन में हो, maybe you are a businessman, maybe you are a doctor, you are a chartered accountant, इतनी सारी टेक्नोलॉजी आप यूज करेंगे डे टू डे लाइफ में कि मेरे ख्याल से सर हो सकता है आपको और हमें फील ना होता हो, लेकिन अगर हमारा नेट भी नहीं चलाना तो गया ना सब, फिर वो मेडिकल और वो सब किसी काम का नहीं है। तो if you choose this career तो आपका जो एक लाइफस्टाइल है ना वो बड़ा सिंपल हो जाएगा, क्योंकि बहुत सारी प्रॉब्लम जो औरों को है वो काइंड ऑफ हमें नहीं हो रही होंगी, है ना। जैसे फॉर एग्जाम्पल <laughs> मतलब आ, हम जूम कॉल ज्वाइन कर रहे होते, कभी कभी ऐसा होता है कोई सीनियर फैकल्टी है किसी दूसरी ब्रांच से है, तो उसमें दस मिनट लगते हैं उनको समझाने के लिए कि कॉल कैसे ज्वाइन करना है। हाँ, जिसमें कोई बुरी बात नहीं है, he is expert in his और her field, that is okay. But CSIT में अगर आप Career बनाते हैं या सीएसआईटी चूज करते हैं, बाद में जैसा सर बोल रहे थे अपॉर्चुनिटीज इतनी ज्यादा है, आपको कुछ भी कर रहे होंगे, but in every field you need technology.
उस बिजनेस को कैसे बढ़ाना है या जिस भी फील्ड में आप काम करोगे वहां पे डायरेक्टली और इनडायरेक्टली कंप्यूटर साइंस कहीं ना कहीं आपके दोबारा काम आ रही होगी। तो this is also good reason why you can choose this कि it is a kind of a way of life. Sir, my next question will be, देखिए, you know when we choose our career ना, एक होता है फोरसाइटनेस, दूरदर्शिता कि फ्यूचर किधर जा रहा होगा।
जी। जी।
तो 19, मैं दोबारा उल्टा जाता हूँ, नाइनटीन ट्वेंटीज में, थर्टीज में लोग जो बहुत एनर्जेटिक होते थे ना काम करने के लिए, they used to go to London because वहां इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन था, वहां फैक्ट्रीज थी, दुनिया का ज्यादातर सामान वहां बन रहा होता था। एंड समहाउ यूएस ओवरटेक किया। सिक्सटीज सेवेंटीज के बाद it was like Silicon Valley, तो लोग सिलिकॉन वैली जा रहे थे जो दुनिया के टॉप माइंड थे, क्योंकि वहां पे IT revolution हो रहा था। आज इंडिया एटलीस्ट जिस स्टेज में, मैं कई बार अपनी क्लास में बोलता हूँ कि we are at the right time in the right place with the right branch. अभी भी अगर Career नहीं बना है, पैसा नहीं कमाया, तो फिर आप नहीं कर सकते, because we have technology now, internet है तो सब एक्सेसिबल है, and India is a land filled with problems. तो जब तक प्रॉब्लम नहीं होगी तो सॉल्व किसको करेंगे? तो हमारे पास इतना प्रॉब्लम है कि आप सॉल्व करते करते थक जाओगे, प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होंगी। तो डाउन द लाइन क्या ऐसा तो नहीं है कि हो सकता है ना सर कि मैंने फॉर एग्जाम्पल एक बच्चा है मेरी क्लास में, उसका बीटेक ब्रांच था प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी, जो न्यूज़पेपर प्रिंट करते हैं उसमें कोई कॉलेज बीटेक ऑफर कर रहा था, बट आजकल आप देखते हैं प्रिंट मीडिया वैसे ही काइंड ऑफ रिसेशन में और लोग धीरे धीरे स्विच कर रहे हैं, पता नहीं बीस साल के बाद जरूरत होगी भी कि नहीं। सीएसआईटी में ऐसा रिस्क है क्या कि पता नहीं बाद में डिमांड होगी या नहीं होगी, इससे अच्छा तो सिविल मैकेनिकल ले लेता हूँ, कम से कम सड़क तो बनती रहेगी ना, बिल्डिंग तो बनेगी, ऐसा sir what do you think?
मैं मैं आ, ये बोलना चाहता हूं कि the way we have revolutionized ourself, not even the world, ourself with the technologies, ये कम नहीं होगा, बढ़ता रहेगा।
Hmm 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 correct.
आप जितने ज्यादा से ज्यादा ऑटोमेशन लाएंगे वो लाते रहेंगे। कहीं ना कहीं अब आपको टेक्नोलॉजी की आदत हो गई है।
Hmm
अब आप, जैसा कि आपने कहा, बिना इंटरनेट के आप रह नहीं सकते, राइट? आज एक प्रोफेशनल से लेके तो एक सब्जी बेचने वाले पर्सन तक इंटरनेट है।
हम्म मैं आपको मैं आपको बीच में इंटरप्ट कर रहा हूँ।
वो टेक्नोलॉजी का यूज अगर, जी बिल्कुल, जी
अभी कुछ दिन पहले अपनी डॉटर को मैं आइसक्रीम दिलाने के लिए लेके गया, तो अगेन चेंज का इशू था, तो मैं बोल रहा हूँ इतना है क्या, इतना करने, ऐसे कर ले, तेरे पास दस का नोट, कह रहा भैया पेटीएम कर दो ना। तो अभी चेंज हो जाता है, हमें लगता है कैजुअल है, लेकिन मेरे को याद है कि बिफोर दिस कोविड पेंडेमिक ना एटीन नाइनटीन में आप किसी को पांच या दस रुपया पेटीएम को वो मना करता था, बोलता था मिनिमम आप किसी अच्छी जगह भी जाएंगे सर मिनिमम फाइव हंड्रेड रुपीज का बिल है तो आप कैश ही करना पड़ेगा, इसके बाद ही अपन ऑनलाइन लेते हैं। आज आप एक रुपए की टॉफी भी ऑनलाइन खरीद सकते हैं। तो टेक्नोलॉजिकली बिल्कुल यू कैन कंटिन्यू, बहुत ड्रास्टिक चेंजेस आए हैं।
बिल्कुल, इस बात पे मैं आऊंगा, यूपीआई का जिक्र जरूर करूंगा, but the way we have made our life surrounded with the technologies, आप जैसे यूपीआई की बात कर रहे हैं, किसी भी चीज में इंटरनेट हुआ, आपकी सोशल लाइफ जो है वो कनेक्टेड है through internet technologies, video call के थ्रू आप अपने पेरेंट्स से कहीं से भी कभी भी बात कर सकते हैं, अपने फ्रेंड से कनेक्टेड रह सकते हैं।
हम्म
प्लस आपके पास अच्छी अच्छी डिजिटल वॉचेस हैं, मोबाइल फोन्स हैं जो आपकी हेल्थ को ट्रैक कर सकती हैं। तो किसी भी फील्ड में टेक्नोलॉजी उतना ज्यादा डीप डीप चले गया है कि अब इसे बाहर निकालना नहीं, इसे और ज्यादा स्ट्रांग बनाना ही नेक्स्ट रास्ता है। तो जो आपका क्वेश्चन है वो मेरे मेरे लिहाज से तो ये है, जैसा आप कह रहे थे कि हम बहुत सही टाइम पे सही जगह पे हैं, क्योंकि हम इस डिजिटल डिजिटल रिवोल्यूशन का पार्ट बन चुके हैं और अगर हम इसमें आप कंट्रीब्यूट करेंगे तो डेफिनेटली आगे आने वाले 20 से 25 सालों में या 30 सालों में हमारी जो लाइफ होगी वो बहुत डिफरेंट होगी।
हम्म। हम्म। Correct.
Electricity and rail bridges etcetera etcetera definitely in in infrastructure में चेंजेस आते रहेंगे और आते ही रहेंगे, लाइफ टाइम चलेंगे। बट जिस जिस स्पीड से टेक्नोलॉजी में रिवोल्यूशन आया है उस स्पीड से नहीं आएगा, और कहीं ना कहीं जिस स्पीड से अगर टेक्नोलॉजी रिवोल्यूशन ला रही है तो डेफिनेटली वहां पे ये चीज हमें सोचना होगी कि जितनी स्पीड से अगर हम आगे बढ़ेंगे इस फील्ड में तो उतनी स्पीड से जॉब क्रिएशन भी होगी और उतनी ही स्पीड से हमारे पास डेफिनेटली करियर्स के मल्टीपल ऑप्शंस बन जाएंगे।
हम्म।
दूसरी चीज जो आपने कही इंडिया के बारे में, तो जी हाँ, ये वो वक्त है जब इंडिया अपना सुपर पावर दिखाएगा। इंडिया के जितने भी ब्रिलियंट ब्रेन्स हैं जो इंडिया में अब काम कर रहे हैं वो डेफिनेटली अब इंडिया को और स्ट्रांग बना रहे हैं। आज से तीन साल पहले तक अगर मैं बोलूं प्री कोविड तक, तो लोग ऑप्शन रखते थे कि नहीं मुझे इंडिया के बाहर जाके और पैसा कमाना है क्योंकि मुझे वहां सेविंग्स जो होंगी वो काफी ज्यादा होंगी।
हम्म।
बट आज आप अगर इंडिया के बारे में देखें तो इंडिया में कॉर्पोरेट वर्ल्ड में आपको इतना पैसा मिल सकता है जितना कि आप यूएस जाके शायद न सेव कर पाए।
Correct.
I am talking about pure saving, net saving, right?
Correct.
तो आप यहां रह के और लेविश लाइफ जी के जब आप अपने आसपास बहुत सारे वर्कर्स रख सकते हैं, जब आप अपने घर में हाउस हेल्प्स रख सकते हैं, बहुत चीप लेबर इंडिया में अवेलेबल है, तो आप हर चीज को आउटसोर्स कर सकते हैं।
हम्म।
उस उस किसके साथ में, उस चीज के साथ में, उस आराम के साथ में अगर इंडिया में आपकी सेविंग्स ज्यादा है तो कोई इंडिया के बाहर जाना क्यों पसंद करेगा? And this is the major reason कि आप अभी देखेंगे काफी सारे अच्छे जो टॉप इंजीनियर्स हैं वो लौट के आ रहे हैं इंडिया वापस, क्योंकि यहाँ इंडिया में उन्हें अच्छा कीमत मिल पा रहा है, उनकी सेविंग्स काफी अच्छी हो पा रही हैं।
Correct.
और दूसरी बात जो मैं आपको बताऊं वो ये है कि आज इंडिया में जो यूपीआई टेक्नोलॉजी यूज हो रही है वो दुनिया के किसी भी कंट्री में इतनी ज्यादा नंबर में और ना ही इतनी ज्यादा क्वालिटी के साथ में या उतनी ज्यादा प्रोटेक्शन सिक्योरिटी के साथ में यूज नहीं होती है। आज भी जब मैं अपनी कुछ फॉरेन ट्रिप्स या दोस्तों की फॉरेन ट्रिप्स देखता हूं तो वो सब यही कहते हैं या तो क्रेडिट कार्ड चलता है या फिर कैश चलता है, यूपीआई नहीं चलता है। तो आप दस रुपए से लेके पांच रुपए से लेके पच्चीस रुपए से लेके तो पच्चीस हजार तक भी यूपीआई से ट्रांसफर कर सकते हैं, which is very very big.
Correct. That too without additional cost.
Yes exactly, without any additional cost. कुछ दिन पहले मैं आइसक्रीम खाने के लिए गया था, which was my like cheat day for a day. तो उस दिन मेरे पास चेंज नहीं था, मैंने बोला यार मैं कैश दूंगा, उसने बोला सर तीन रुपए आप पेटीएम कर दो।
Hmm.
Exactly I have done three rupees Paytm to that fellow, and that that day I I understood कि ये है डिजिटल इंडिया जो रियली रियली बहुत जरूरी था।
Correct.
आज आप देखेंगे कि करंट अभी आज के दिन की बात करें तो बड़ी कंपनीज जो हैं, सिलिकॉन वैली की जो बड़ी कंपनीज हैं, माइक्रोसॉफ्ट हुआ या फिर अमेज़न हुआ, उनमें बहुत कॉस्ट कटिंग हो रही है, बट अभी तक इंडिया पे इंपैक्ट नहीं आया है।
Hmm.
और जहां तक मैं समझ पा रहा हूं इंडिया पे इंपैक्ट तो आएगा बट उतना फिर भी नहीं आएगा। अगेन बिकॉज कि हमारे पास अभी भी वो इकोनॉमी डेवलप कर डेवलप हो चुकी है अब जाके कि अब आगे आने वाले 20 सालों में हम अपने आप से इंडिपेंडेंट हो जाएं और हमारी सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री यहां से चलाएं। आपने भी एक पॉइंट जो कहा था, स्टार्टअप्स का हब बन रहा है इंडिया।
Hmm.
जी हाँ, नंबर ऑफ स्टार्टअप्स बहुत ज्यादा हैं और आप जितने भी लोग यहाँ पे सुन रहे हैं आप में से भी काफी सारे लोग होंगे जो ये स्टार्टअप्स के आइडियाज को आगे लेके जाएंगे या कहीं ना कहीं स्टार्टअप्स का पार्ट बनेंगे। तो ये डेफिनेटली एक तो नंबर ऑफ इंजीनियर्स बहुत ज्यादा हैं, ब्रिलियंट माइंड्स हैं और हार्ड वर्किंग में तो फिर इंडिया को कोई बीट नहीं कर सकता सर। मतलब हम तीन घंटा एक्स्ट्रा काम करने के लिए कभी भी हाँ कर देंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है हमें, क्योंकि हम रियल में दुनिया को दिखाना चाहते हैं कि हाँ yes Indians can do that. तो कहीं ना कहीं वो इंडिया के मतलब numbers of engineers, quality of engineers plus इतने मास में इतने हार्ड वर्किंग इंजीनियर्स अगर निकलेंगे तो कहीं ना कहीं वो डेफिनेटली वो शिफ्ट जो है आईटी वर्ल्ड का थोड़ा थोड़ा तो इंडिया की तरफ शिफ्ट होगा ही होगा। और आज से 20 साल बाद तो क्या, शायद 10 साल में ही वो चेंजेस बहुत बड़े दिखने को मिल भी जाए।
करेक्ट. तो यहाँ पे बहुत बहुत अच्छा सर आपने एक्सप्लेन किया और मैं अगेन कंक्लूड कर दूं इस बात को कि जो मेरा क्वेश्चन था कि फ्यूचर सेफ है कि नहीं, तो इसके अलावा तो फ्यूचर कोई हो ही नहीं सकता। सो दिस इज फ्यूचर. और जैसा आ, मुझे मेरे एक फ्रेंड है अमेज़न में काम करता है, तो वो बहुत जगह लिख के रखते हैं, द रूल नंबर वन और the very important quotation is, Amazon पे लिखते हैं it is day one. So अभी तक हमने जितना भी कर लिया, हम जिस टेक्नोलॉजी में काम कर रहे हैं ये अभी डे वन की तरह ही है। तो आप मान के चलिए सी एस आई टी का तो डे वन है। और कभी कभी पढ़ाते हुए बच्चों के साथ एग्जाम्पल भी कोट करता हूँ कि आपने फिजिक्स पढ़ा, केमिस्ट्री पढ़ा, J J Thomson, Rutherford, Niels Bohr, nineteen thirties, eighteen century, जितने भी रूल्स आप पढ़ेंगे, हमारे जितने भी, वेदर वो फ्लॉयड वार्शल है, बेलमैन फोर्ड है, डेजकास्ट्रा है, क्रुस्कल है, प्रिम्स है, नॉम चॉम्स्की है, ये सब जिंदा है भाई अभी। Still they are professors, most of them are alive, they are taking lectures. So पूरी ब्रांच नहीं है, पूरा इंसेप्शन नया है, टेक्नोलॉजी नहीं है। तो ये बात ठीक है, फ्यूचर के बारे में आप बिल्कुल सेफ रहिए, कोई टेंशन नहीं है। तो that is also one of the biggest reason कि you should invest in the future and IT is the future. और इंडिया तो जैसा हम पढ़ते हैं एक ऐसा कंट्री है जहाँ टेक्निकली इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन कभी हुआ ही नहीं, हम एग्रीकल्चर एज से सीधे आईटी पे पहुंचे हैं। और जैसा सर आपने बोला सॉफ्ट पावर, जो एक और मेरा क्वेश्चन होने वाला था रिसेशन का, उसको भी काइंड ऑफ आपने आंसर किया। See, India is a country of 140 crore peoples and counting. So the point is, मेरे को मेरे को एक बड़ी इंपॉर्टेंट लाइन किसी ने बोली थी, अपन खुद बनाते हैं खुद खा जाते हैं, अपने को टेंशन नहीं है दुनिया में क्या चल रहा है। India is a world by itself ना। So who is the biggest producer of milk? India. Who is the biggest consumer? India. हम बेच थोड़ी रहे हैं किसी को। तो दुनिया में रिसेशन आए या ना आए, तो चाय की पत्ती सबसे ज्यादा कौन बनाता है? इंडिया। कौन कंज्यूम करता है? इंडिया। चीनी कौन बनाता है? इंडिया। कंज्यूम कौन करता है? इंडिया। तो रिसेशन आए या ना आए, जैसे सर आप बोल रहे हैं, क्या आप और मैं पेटीएम पे ट्रांजिशंस करना बंद कर देंगे? क्या हम स्विगी पे खाना ऑर्डर करना बंद कर देंगे? तो 2008 में भी जो इतना जबरदस्त रिसेशन था, दुनिया रो रही थी, America was like anything, India पे उस समय भी इतना इम्पैक्ट नहीं आया था। और मैं अगर थोड़े से बच्चे अवेयर और शेयर मार्केट के हिसाब से बोलूं तो India is market is like Sensex around at 60,000, it is always high. तो अगर रिसेशन आना होता या आ रहा होता तो एटलीस्ट सेंसेक्स 60,000 पे तो नहीं होता। तो लोगों की, बिजनेसमैन की एक्सपेक्टेशन है कि इंडिया को कोई टेंशन नहीं है, और होगा भी तो जैसा सर ने बताया कि इम्पैक्ट उस लेवल पे नहीं होगा। और जो आईटी की भी बात, करेक्ट,
सर एक पॉइंट छोटा सा यहाँ पे आपके इसी बात पे ऐड करना चाहता हूँ कि अगर लेट्स से आर्थिक मंदी होती है और अगर ये पूरे विश्व लेवल पे होती है, वर्ल्ड लेवल पे, नंबर ऑफ जॉब्स हर फील्ड में फिर कम होंगी क्योंकि हर कंपनी को इंपैक्ट आएगा।
हम्म हम्म
बट नंबर ऑफ जॉब्स फिर भी कंप्यूटर साइंस में ज्यादा ही होंगी दूसरों की ब्रांच के कंपैरिजन में।
हम्म
तो आपको अभी भी मौका होगा कि आप अपनी नंबर ऑफ जॉब्स के हिसाब से अगर देखें तो कहीं ना कहीं आपको जॉब मिल सकती है कंप्यूटर साइंस में, उसकी प्रोबेबिलिटी या पॉसिबिलिटी ज्यादा होगी।
करेक्ट, हम्म गुड। और सर एक बहुत अच्छा पॉइंट आपने बोला कि एक टाइम तक, आज से मुझे लगता है 10 साल पहले तक भी एक आइडिया था कि यार जॉब लेके निकल जाते हैं, यूएस निकल जाता है, पैसा कमाएंगे, वहीं रहेंगे। बट आजकल ये बात ठीक है कि इंडिया में कुछ समय के बाद, let me very honest, 50, 60, 70 lakhs के जॉब अच्छी कंपनी में पाना कोई मुश्किल बात नहीं है। और आप बाहर जाते हैं, you will get 1 lakh dollar, 1 lakh fifty thousand dollar, but वहां का जो कॉस्ट ऑफ लिविंग है, जो लाइफस्टाइल है, जो कॉम्प्रोमाइजेज है हमारे, हमारी पर्सनल लाइफ के, हमारी ईटिंग हैबिट्स के, यार मन तो नहीं लगता ना एक लेवल के बाद, वो तो एक लेवल का कॉम्प्रोमाइज ही होता है।
तो वो सब करने के बाद दूसरा यूएस का टैक्सेशन बहुत हैवी है, इंडिया से बहुत ज्यादा टैक्स, अराउंड 50% 40% टैक्स लग जाता है। तो वो सारी चीजें जब आप बैलेंस आउट करते हैं तो आपको समझ आएगा इंडिया में रहना बहुत आसान है। जैसा सर ने बोला एचआर, यहाँ एचआर इतना सस्ता है कि फॉर एग्जांपल आप घर में हाउस हेल्प रख सकते हैं, देयर इज देयर समबडी जो क्लीनिंग में आपकी हेल्प कर रहा होगा, डिशेस कर रहा होगा। बाहर आप जाएंगे इतने में डिशेस करने के लिए आदमी बुलाएंगे, इतने में नए बर्तन खरीद के ले आइए आप, वो इतना कॉस्टली है। तो लोग खुद ही अपनी सारी चीजें मैनेज कर रहे होते हैं। बट यहाँ पे, और मैं तो केवल कहता हूँ कितना अच्छा चार घर आपकी वजह से चल रहे होते हैं, बिकॉज हम वो हमारे हिसाब से बड़ा छोटा है लेकिन किसी का घर चल रहा होता है, तो वो एक बड़ा एडवांटेज है। ठीक है सर।
बिल्कुल।
सो एक आखिरी क्वेश्चन और जो मेरे को लगता है नेगेटिव पॉइंट है, लेकिन बच्चों को इस पर क्लैरिटी होनी चाहिए। सर एआई अभी आ रहा है तो सीएसआईटी की जॉब्स तो वैसे भी जाने वाली है बिकॉज एआई सब कर रहा होगा। बहुत लोगों को इस क्वेश्चन से डर लगता है। So isn't it a reverse reason कि why you should not choose CSIT, क्योंकि एआई सब खा जाएगा?
देखिए सर, एक मशीन जो है काम करेगी, डेफिनेटली करेगी, ऑटोमेशन होगा, हर चीज का होगा, कहीं ना कहीं एक तरीके की जॉब जाएगी, बट दूसरी तरीके की जॉब आएगी। ये एआई बनाएगा कौन?
हम्म।
ये एआई को मैनेज कौन करेगा? ये एआई को रेक्टिफाई करके और इसे इंप्रूव कौन करवाएगा? और ये रीजन है कि कहीं ना कहीं अगर स्टूडेंट्स को ऐसा लगता है कि सारी चीजें अगर ऑटोमेट हो जाएंगी, कोड लिखना ऑटोमेट नहीं हो पाएगा। कोड तो खुद से ही लिखना पड़ेगा, क्योंकि रिक्वायरमेंट हर एक पर्सन के हिसाब से, हर एक डिवाइस के हिसाब से, हर एक प्लेस के हिसाब से, हर एक क्लाइंट के हिसाब से इतनी ज्यादा चेंजेस आते हैं कि ये एआई का काम नहीं हो सकता।
हम्म।
ये एआई इतना ज्यादा इंटेलिजेंट हो ही नहीं सकता।
हम्म।
मशीन इंटेलिजेंट होगी एक हद तक, उसे और इंटेलिजेंट बनाने की हम कोशिश करेंगे, बट उसे मैनेज करने का, उसे लिखने का, उसे नया बनाने का, और फिर आ, कहीं ना कहीं अलग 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 क्लाइंट्स की रिक्वायरमेंट्स को फुलफिल करने का जो पॉइंट आएगा वो फिर ह्यूमन माइंड के ऊपर नहीं हो सकता और ह्यूमन माइंड को कोई भी बीट नहीं कर पाएगा। The way we have the learning capabilities, the quickness we have in the in the human brain, वो रेप्लिकेट करना today, maybe next 10, 10, 20 years, definitely it's highly, highly impossible.
Correct, बहुत अच्छा आपने बोला, लेकिन डिस्कस करना इसलिए जरूरी था कि बहुत सारे बच्चों को अजीब अजीब सपने आ रहे होते हैं। मैं अगर इसमें एक पॉइंट ऐड करना चाहूं, the word itself tell you everything, it is not intelligence sir, it is artificial intelligence. So अगर कोई, मतलब आइडिया ये है, एक बच्चा रट्टू तोता है और उसको आपने इतना ज्यादा रटा दिया ना कि आप जो भी पूछते हो उसका आंसर उसको पहले से याद है, तो आपको लग रहा है कि वो स्मार्ट है, बट अगेन जैसा सर एक्सप्लेन, वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंट है क्योंकि डेटा सेट इतना बड़ा है, उसमें से देख देख के वो पहले से ट्रेन आंसर कर रहा है। And to reduce it down, the term is creativity. जहां पर भी क्रिएटिविटी आ जाती है वहां पर, जैसा हम बोलते हैं ट्यूरिंग मशीन में अगर आप मूव नहीं लिखेंगे तो मशीन विल हॉल्ट इटसेल्फ। वो तब तक स्मार्ट है हाँ, जब तक आप उसे सही क्वेश्चन पूछ रहे हैं। अब फॉर एग्जाम्पल बोइंग है, लाइक करोड़ों अरबों रुपए के एरोप्लेन्स हैं, सब कुछ ऑटोमेटेड है। Even though you pay pilot ten fifteen lakh rupees a month to sit there, अगर सब कुछ ऑटो पायलट कर रहा है तो वाई वी नीड दैट. लेकिन उसको किस सिचुएशन में क्या करना है ये उसको पता है। But let me be random, अगर कॉकपिट में चूहा आ गया तो क्या करना है वो एआई को नहीं पता। So whenever it need creativity, अगर तो कोई टेररिस्ट हाईजैक करने की कोशिश करता है उस सिचुएशन में बेस्ट एक्शन क्या होगा वो एआई को नहीं पता। So still you need a pilot. Similarly ऐसा नहीं है कि एआई आएगा तो सबकी जॉब चली जाएंगी, जैसा सर ने बोला पहला तो एआई को कौन बनाएगा भी। और ये एक डर है जो ह्यूमन सिविलाइजेशन में बहुत पहले से रहा है। एक समय पे जब बस और कार चलनी शुरू हुई थी लोगों को लगा था कि तांगे वाले खत्म हो जाएंगे। अभी ई रिक्शा जब आई थी तो लोगों को लगता था जो पैर वाली रिक्शा वो खत्म हो जाएगी, बट अभी वही लोग ई रिक्शा चला रहे होते हैं। सो द पॉइंट इज कि मार्केट अपनी जगह रहती है, बस आपकी और हम सबकी लाइफ रिलेटिवली आसान बन जा रही होती है। स्विगी आया तो कोई कौन सा रेस्टोरेंट बंद हो गया, जो लोग पहले वहां बैठ के सर्व कर रहे थे अभी स्विगी पे ऑर्डर दे रहे होते हैं, लेकिन आपको ग्राहक मिल पा रहा होता है और ग्राहक को सही भाव में खाना मिल पा रहा होता है। सो ये आपकी और मेरी जिंदगी को आसानी करेगा। तो मेरे ख्याल से बहुत जबरदस्त डिस्कशन रहा सर। लेकिन अगेन ये सारे डिस्कशन के ऑल अराउंड अगर हमें इस टेक्नोलॉजी में जाना है, हमें IT field के अंदर आना है, तो हमें अपने कोर्स सब्जेक्ट्स पढ़ने पड़ेंगे, operating system, data structures, algorithm, और वो सब पढ़ने के लिए आपको हमारे पास आना होगा, बिकॉज हम ये काम कर रहे हैं और बहुत सारे टाइम से इस, इस एरिया के अंदर लगातार बने हुए हैं। So on Unacademy Plus right now we have courses for GATE 2024. It is not only about GATE, जो 10 कोर सब्जेक्ट्स होते हैं, मैं बाकी ब्रांच के बच्चों को ही बोल रहा हूँ, वहां पर हम वो सारे सब्जेक्ट इन डेप्थ कवर कर रहे होंगे। इंडिया के टॉप फैकल्टीज वो सब्जेक्ट्स पढ़ा रहे होंगे। तो वेदर आप बाद में प्लेसमेंट के लिए जाते हैं या आप gate के लिए जाते हैं, किसी भी जगह पे वो नॉलेज आपके काम आने वाली है। Sir if you want add, you know कुछ ऐड करना चाहें तो।
अ, ऐसा है कि आप जब भी कभी काम करने जाते हैं तो आपको अंडरलाइंग जो नॉलेज है वो जरूरी है और gate की प्रिपरेशन आपको वो अंडरलाइंग नॉलेज देती है। मैं हमारे gate टीचर जिन, जिन्होंने मुझे पढ़ाया था उनसे हमेशा कहता हूं, एक लाइन हर एक टीचर्स डे पे सेम टू सेम रिपीट करके बोलता हूं कि the computer science is easy and understandable for me just because you were there.
hmm. हम्म।
तो मेरे लिए कंप्यूटर साइंस कंप्यूटर साइंस बना या इंटरेस्टिंग बना, सीखने लायक बना, क्योंकि उन्होंने मुझे सिखाया। और कहीं ना कहीं ये हर एक स्टूडेंट को समझना होगा कि अगर आपको IT इंडस्ट्री में काम करना है तो स्किल्स के साथ में बेसिक जो कोर्सेज का नॉलेज है वो जरूरी है, क्योंकि वो आपको हर कदम पे काम आएगा और हर कदम पे आपको दूसरों से बेहतर भी बनाएगा।
हम्म।
तो सर जैसा कह रहे थे, ऑफर चल रहा है, अर्ली बर्ड ऑफर है, ट्वेंटी एट ऑफ नवंबर, टू जीरो, बीस नवंबर तक ही ऑफर है। तो अगर आप लोग चाहते हैं gate 24 के लिए तैयारी करना या gate 25 के लिए भी इनफैक्ट तैयारी करना, तो आप लोग Subscription ले सकते हैं ताकि आप लोग ऐसे एजुकेटर्स के साथ जुड़े, सर के साथ या और भी बहुत सारे दूसरे एजुकेटर्स हैं जिन्हें ईयर्स का एक्सपीरियंस है ऐसे स्टूडेंट्स को ट्रेन करने का जिन्हें कंप्यूटर साइंस के बारे में कुछ भी नहीं पता था, and after the training they know everything about computer science.
Correct. तो यहाँ पे मैं बता दूं कि लैंग्वेज का कोई कंफ्यूजन नहीं है। We have multiple batches, we have Udaan batch जो कि हिंदी English मिक्स चलने वाला है, वी हैव IGNITE batch जो कि टोटल English में होने वाला है। बाकी ऐप के ऊपर आपको नोट्स मिलते हैं। You you if you join a live class you have a raise your hand feature जहां पे आप एजुकेटर के साथ लाइव अपना डाउट डिस्कस कर सकते हैं। uh, आप फोटो क्लिक करके क्वेश्चन भेज सकते हैं। We will be sending you video solutions. So जो भी इंप्रूवमेंट हो सकता है with time we have improved a lot in this last journey of three four years. तो अगेन एक बहुत अच्छा platform है। अभी कम्पीट आ गया है ऑनलाइन, तो वी जैसे आप गेम खेलते थे, अभी आप you know you you can have battles where everybody is trying to answer a question in a specific time. तो सब कुछ बहुत फिनोमिनल है और एडिशनल डिस्काउंट भी अभी है। तो अगर आपको ज्वाइन करना तो जल्दी से ज्वाइन करिएगा। सारे details के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे। My referral code is KGYT. Sir your referral code is
V D double E P one zero.
V D double E P one zero. तो आप कोई भी रेफरल कोड यूज करिए, आपके पास कोई और है वो यूज करिए, बट कुछ भी करके प्रिपरेशन करना चालू करिए। अगर आप अभी भी GATE 2023 के लिए अटेम्प्ट कर रहे हैं तो we have 60 plus test in all branches, Unacademy lite भी वहां पर एक्टिव है, तो वो भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। बिकॉज जब तक फीडबैक नहीं लेंगे, क्योंकि बहुत सारे बच्चों अभी रिवीजन करते रहे होंगे या कर रहे होंगे, तो उसमें मुझे लगता है कि नहीं समझ आ रहा होता है, तो टेस्ट लिखना बहुत जरूरी है। तो टेस्ट लिखिए और उससे आपको सही फीडबैक मिलेगा, पता लगेगा किस सब्जेक्ट में, किस टॉपिक में आपको फर्दर इंप्रूवमेंट करना है और उसको इंप्रूव करिएगा। So again everybody thank you so much for seeing this video till last. अभी यहां तक आप आ गए हैं तो we we really value you. और हमें बताइए कि आने वाले टाइम में किस तरह के टॉपिक्स पे आप डिस्कशन करना चाहते हैं। इस वीडियो में एंगेज जरूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिए, बिकॉज यहाँ पे आपको पढ़ाई वाली वीडियो भी मिल रही होती है, आपका सिलेबस कंप्लीट हो रहा होता है। दूसरा, हम इस तरह का जेनेरिक डिस्कशन भी कर रहे होते हैं। आपका लाइक करना, कमेंट करना जरूर इसलिए, वरना हमने एआई लिखा है, हमने एल्गोरिथम बनाया, बट यही वीडियो इन्हीं एल्गोरिथम्स में कहीं खो जाएगी यूट्यूब पे, तो उसको आपका एंगेजमेंट, आपका लाइक, आपका कमेंट समझ आता है। अदरवाइज यू नो खुद अपने हाथ से ही भस्मासुर बन जाएंगे हम कि हमारी वीडियो कहीं खो गई, बच्चों को नहीं मिली। सो, इसी आइडिया के साथ इस सेशन को यहीं एंड करता हूं और अब बहुत जल्दी आप podcast में अगला सेशन, थर्ड सेशन लेके आऊंगा। Thank you so much, नमस्ते।
Thank you.